Hello friends, this is TechWiki. तो स्वागत है आप सभी का मेरे इस नए यूट्यूब वीडियो में। तो गाइज आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ anonymous Movie में किए जाने वाले सारी hacking टिप्स के बारे में। जी हाँ गाइज, ये बहुत ही पॉपुलर मूवी है जिसके बारे में बहुत कम ही लोग जानते हैं, लेकिन गाइज ये बहुत ही अच्छा मूवी है जिसमें DARK WEB के बारे में बहुत कुछ बताया गया है। Virtual Carding क्या होती है, कार्ड स्कैनर्स क्या होते हैं, उसके बाद गाइज कार्डिंग कैसे की जाती है, वो ऑनलाइन शॉपिंग कैसे करते हैं DARK WEB में, इस के ऊपर बहुत सारी चीज़ है इस मूवी में। तो चलिए बिना टाइम गवाए स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सबसे पहले वो लड़का जो यानी कि जो ही मेन हीरो रहता है, क्लिक करके पैसे अर्न करता है ऑनलाइन। तो जी हाँ गाइस, ये पॉसिबल है, जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं। वो सिंपल कंप्यूटर से बस क्लिक बनाकर वेबसाइट्स पे अपने पैसे अर्न करता था, हर बार आईपी चेंज कर कर। जी हाँ गाइस, ये पॉसिबल है और मैंने इसके ऊपर एक article बना रखा है, आप जाके लिंक में चेक कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है। तो गाइज़ ये जेन्युइन तरीका है पैसा अर्न करने का। और गाइज़ उसके बाद आता है वो DARK WEB इंटर करता है। तो गाइज़ DARK WEB जैसे ही वो इंटर करता है तो उसके पास हर तरह की वहाँ पे इंफॉर्मेशन, मतलब उसे रेस्ट्रिक्ट करके रखा गया था ताकि वो Virtual Carding नहीं जा सके, जान सके। लेकिन गाइज़ जैसे ही उसने Virtual Carding पर क्लिक किया तो उसने वहाँ पे एक रिक्वायर्ड लेवल मांगा। तो उसने फिर मतलब कि वहाँ का जो एक आदमी था जिसके साथ वो चैट कर रहा था, उसने बोला कि उसे कुछ इलीगल करना होगा, यानी कि कुछ क्रेडेंशियल्स उसे शेयर करना होगा। तो गाइस उसने फिशिंग अटैक के मदद से अपने ही स्कूल के एक लड़के की क्रेडेंशियल्स निकलवाई, यानी कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं गाइस उसने एक वेब पेज तैयार किया एच टी एम एल कोडिंग के मदद से और उसके बाद उसने फिशिंग करके उसे निकाल लिया उसका क्रेडेंशियल्स। अब गाइस फिशिंग अटैक क्या होता है? फिशिंग अटैक का गाइस मतलब होता है fake pages as the real ones, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, यानी कि गाइस जो फेक पेजेस होते हैं लेकिन रियल वेबसाइट की तरह ही दिखते हैं। यूज़ किया जाता है हैक करने के लिए लॉगिन पेज को या फिर किसी भी लॉगिन क्रेडेंशियल्स को, बैंक क्रेडेंशियल्स को और बहुत सारे लॉगिन पेजेस को कई डिफरेंट तरह की वेबसाइट से। तो जाई जी हाँ गाइस, ये वो फिशिंग पेजेस से मतलब फिशिंग अटैक से ये पॉसिबल होता है और उसने ऐसा किया। उसके बाद गाइस उसे DARK WEB में फुल एक्सेस मिल गया Virtual Carding के लिए भी। अब गाइस उसने धीरे धीरे Virtual Carding सीखा और टोरंटो जाकर, यानी कि जहाँ वो पढ़ना चाहता तो टोरंटो यूनिवर्सिटी, वहाँ जाकर उसने Virtual Carding की मदद से स्टार्ट कर दिया ऑनलाइन शॉपिंग और उसे दुकानों में बेचने लगा पैसे अर्न करने के लिए। और गाइस उसी करते करते वही करते करते अब गाइस यहाँ पे सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि Virtual Carding आखिर होती क्या है। तो गाइस फेक क्रेडिट कार्ड्स पे जब वो किसी ने रियल क्रेडिट कार्ड का सारा डिटेल अपलोड करके उसे एक क्रेडिट कार्ड बना दिया हो तो उसे ही Virtual Carding बोला जाता है। वो DARK WEB पे भी सेल कर देते हैं उसे पैसे अर्न करने के लिए। और ये गाइस इलीगल है और इजी नहीं है किसी भी बिगनर्स के लिए। तो hope so guys Virtual Carding आपको समझ में आ गई होगी। हम इसके बारे में डिटेल में आगे इसमें वीडियो में बताऊंगा। तो चलिए इसके बाद देखते हैं। तो गाइस जैसे ही वो अपने पैसे अर्न करने लगता है, लेकिन गाइस वहाँ पर उसके घर ही यानी कि उसके प्रोडक्ट्स किसी ने नहीं खरीदा ये बोलकर कि वो नकली है। तो गाइस यहाँ पर जो शख्स आप देख रहे हैं दूसरा, यानी कि जो लेफ़्ट हैंड साइड में है वही उसका पार्टनर है और जो राइट हैंड साइड में है गाइस वो मेन हीरो है। तो गाइस वो दोनों मिल जाते हैं और उसके बाद वो दोनों मिलकर खूब पैसे कमाते हैं वहाँ पर टोरंटो में। तो गाइस धीरे धीरे करके ऐसे में वो अपने पैसे भी अपने पेरेंट्स के पास भेजने लगता है जो लंदन ओंटारियो में रहते हैं। और गाइस उसके बाद आता है उसे एक गवर्नमेंट ऑफिसर का क्रेडिट कार्ड मिल जाता है। लेकिन गाइस हीरो वहाँ पर बोलता है कि हम इससे पैसे नहीं निकाल सकते, अगर मैंने निकाला तो हम लोग पकड़े जाएँगे। फिर भी उसके दोस्त ने उसे मना कर एक बार बोलता है कि एक बार हम पैसे निकालते हैं उसके बाद हम उसे टच भी नहीं करेंगे। तो जी हाँ गाइस, बस उसी को करने के लिए उसने पहले क्रेडिट कार्ड को चेक किया। अब गाइस क्रेडिट कार्ड चेकिंग से मतलब क्या है यहाँ पर, यानी कि गाइस वो पहले ये चेक करता है ऑनलाइन कुछ भी सॉन्ग बाय करके कि क्रेडिट कार्ड असली में वर्किंग कंडीशन में है कि नहीं। तो जी हाँ गाइस वो वर्किंग कंडीशन में निकलता है और उसने फिर बैंक जाके उससे पैसे निकाल लेते हैं। अब गाइस बात आती है यहाँ पर कि उसने एक बैंक को भी हैक करने के सोचा, जिस बैंक ने उसके मदर यानी कि उसकी माँ को नौकरी से निकाला था। तो गाइस यहाँ पर देख सकते हो उसने रबर डकी की मदद से उस बैंक को हैक करने की कोशिश की और वो गाइस सक्सेसफुल हो जाता है, लेकिन गाइस निकलते वक्त वो पकड़ा जाता है। अब गाइस रबर डकी क्या है, तो रबर डकी गाइस एक ऑटो रन डिवाइस है जो रन कर देता है स्क्रिप्ट्स को ऑटोमेटिकली, जैसा कि आप देख सकते हैं। उसके बाद गाइस वो हैकिंग में यूज़ किया जाता है एक्सपर्ट ऑर्गेनाइजेशन के थ्रू भी, और वो गाइस गुड और बैड दोनों स्क्रिप्ट्स को रन करने के कैपेबल है कैपेबल है और एक बार में गाइस वो बहुत सारे स्क्रिप्ट्स को रन कर सकता है। और ये गाइस आप खरीद सकते हैं हैक फाइव से, और अमेज़न पे भी अवेलेबल था, लेकिन गाइस अभी लॉकडाउन के चलते नहीं मिल रहा होगा। और गाइस प्लग एंड प्ले है, जैसे कि आप अदर यूएसबी के साथ करते हैं। अब गाइस उसके बाद आती है हार्डवेयर जो कार्डिंग में इस्तेमाल किए गए थे। जैसे कि मैंने बताया कि मैं पहले आप लोग को इसके बारे में बताऊंगा आगे चल के। तो गाइस सबसे पहले आता है कार्ड अपलोडर्स। तो गाइस कार्ड अपलोडर्स आखिर है क्या? तो गाइस कार्ड अपलोडर्स जैसे कि आप लोग देख सकते हैं स्क्रीन पे, वो एक हार्डवेयर है जिसकी मदद से क्रेडेंशियल्स को यानी कि कार्ड स्कैनर से लिए हुए क्रेडेंशियल्स को किसी भी फेक डमी कार्ड पर अपलोड कर देना। तो गाइस वो ही वो कार्ड अपलोडर्स करते हैं और ये तीन ही वहाँ पे मास्टरमाइंड है। और गाइस उसके बाद आता है कार्ड स्कैनर्स। तो गाइस कार्ड स्कैनर जैसा कि आप देख सकते हैं, ये guys different shape and size के आते हैं, उससे कोई फ़र्क नहीं है। जैसा कि आप देख सकते हैं वहाँ हाथों में एक ब्लैक कलर का डिवाइस है, उसे ही कार्ड स्कैनर कहते हैं। गाइस कार्ड स्कैनर से हम किसी भी कार्ड की क्रेडेंशियल्स को स्कैन कर सकते हैं, जैसा कि स्वाइपर में आप लोग करते हैं स्वाइप आउट करके, उसी तरह वो निकाला जा सकता है। तो होप सो गाइस आपको कार्ड अपलोडर्स और कार्ड स्कैनर्स के बारे में समझ में आ गई होगी। और गाइस इन्हीं दोनों के कॉम्बिनेशन से हम Virtual Carding कर सकते हैं। तो होप सो गाइस आपको ये वीडियो पसंद आए। तो गाइस ये पार्ट वन थी, पार्ट टू के लिए वेट करें। तो चलिए गाइस देखते हैं पार्ट टू में क्या है। Thank you and have a nice day.